हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Basic Medical Lecture में। आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं stomatitis के बारे में कि ये किस कारण होता है, इसके symptom क्या-क्या होते हैं, stomatitis में कौन-कौन सी मेडिसिन यूज होती है, वो सब आज की इस वीडियो में समझेंगे। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे, आपको जानकारी सही लगे तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए समझते हैं। पहले बात करते हैं कि stomatitis होता क्या है। There are usually many bacteria in the mouth of any human being which depend on the cleanliness of the mouth. In the absence of oral hygiene, these bacteria increase, due to which stomatitis occurs. In common language, inflammation of the oral mucous membranes is called stomatitis. किसी भी मनुष्य के मुंह में आमतौर पर बहुत से बैक्टीरिया होते हैं जो कि मुंह की सफाई पर डिपेंड करते हैं। ओरल हाइजीन ठीक से न हो पाने के कारण यह बैक्टीरिया बढ़ जाते हैं, जिसके कारण stomatitis हो जाता है। आम भाषा में मुंह में छाले पड़ जाने की स्थिति को stomatitis कहते हैं। इस तरह का इन्फ्लामेशन हमारे जीभ, मसूड़े, होंठ और गाल पर छाले पड़ जाते हैं। stomatitis का जो टीज है, इसका मतलब होता है इन्फ्लामेशन, और ये इन्फ्लामेशन बैक्टीरियल और वायरल से हो सकते हैं। इतना आप समझ गए होंगे दोस्तों। ये GNM वाले स्टूडेंट के लिए काफी जरूरी है, क्योंकि ये हमारे GNM बुक में भी है और आपको इसके बारे में पढ़ना है, इसलिए इसका आप स्क्रीनशॉट लेते चले। अब जानते हैं type of stomatitis. Stomatitis रोग कई प्रकार का होता है, जैसे catarrhal stomatitis, aphthous stomatitis, malnutrition stomatitis, allergic stomatitis, infective stomatitis, candidiasis stomatitis. ये कुछ stomatitis के प्रकार होते हैं। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लें, फिर आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं ये सब जो stomatitis के टाइप हैं, ये सब किन कारणों से होता है। तो चलिए बारी-बारी से जान लेते हैं Cause of stomatitis को। पहले बात करते हैं catarrhal Stomatitis के बारे में। इसे मुक्कस stomatitis भी कहते हैं। अधिक अल्कोहल और तंबाकू के सेवन से ये डिजीज होती है। इसमें ओरल मुक्कस मेम्ब्रान्स रेड हो जाती है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। दूसरा apthous Stomatitis, इसे मुख विस्फोट भी कहते हैं। ये बार-बार होने वाली डिजीज है। पेशेंट के मुंह में पेनफुल ulcer हो जाते हैं। ये युवा तथा बच्चों में अधिक होता है। तीसरी, malnutrition Stomatitis. इस प्रकार का stomatitis विटामिन बी की कमी के कारण होता है, स्पेशली विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की कमी के कारण तथा विटामिन सी की कमी से भी यह रोग होता है। चौथा, allergic Stomatitis. टूथपेस्ट में उपस्थित केमिकल और एंटीबायोटिक के सेवन से एलर्जिक होकर यह रोग होता है। इन्फेक्टिव Stomatitis, मुंह में मुकस मेम्ब्रेन्स के वास्तविक इन्फेक्शन के द्वारा यह रोग होता है, जिसमें बैक्टीरियल Stomatitis, वायरल Stomatitis और फंगल Stomatitis प्रमुख है। छठा, candidiasis Stomatitis. यह एक फंगस कैंडिडा है जो हमारे मुंह में रहती है, जैसा कि आप यह स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, लेकिन यह अधिक हो जाने पर candidiasis Stomatitis हो जाता है। यह डिजीज बोतल से दूध पीते बच्चों और फिजिकली वीक पेशेंट में पाया जाता है। इसके अलावा कुछ कारण इस प्रकार है। ह्यूमन बॉडी में विटामिन बी और सी की कमी, वीकनेस यानी कि कमजोरी, बहुत गर्म तथा स्पाइसी भोजन करने से, स्टोमच प्रॉब्लम, पेट की गड़बड़ी से, ओरल हाइजीन की सफाई पर ध्यान न देने के कारण, ब्लड डिजीज के कारण भी ये हो सकता है। स्किन डिजीज के भी कारण ये चीजें होती है। कड़वी औषधि के सेवन से भी ये Stomatitis होते हैं। ये सब कारणों के वजह से Stomatitis होती है। अब आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें। फिर बात करते हैं साइन एंड Symptom के बारे में कि Stomatitis होने पर हमें क्या-क्या लक्षण देखने को मिलते हैं। तो Stomatitis होने पर मुंह के भीतर टंग, ओरल प्लेट तथा लिप्स पर ulcer हो जाते हैं। थ्रोट में भी ulcer हो जाते हैं। इफेक्टेड पार्ट पर रेडनेस तथा इन्फ्लामेशन देखने को मिलता है। सलाइवा सिक्रेशन होता है। हमारे मुंह में लार की मात्रा अधिक आने लगती है। कुछ भी भोजन पदार्थ खाते वक्त सीवरल पेन होता है। यही कुछ Stomatitis के Symptom होते हैं। अब बात करते हैं ट्रीटमेंट के बारे में कि Stomatitis होने पर कौन-कौन सी मेडिसिन यूज होती है। ओरासोर जेल, इस नाम से ये जेल क्रीम आती है जो आप छाले पर लोकली अप्लाई कर सकते हैं। ये इस तरह का होता है जैसा कि आप देख रहे हैं।
एनारोबिक ऑर्गेनिज्म को कम करने के लिए एक जेल आती है जिसका नाम मेट्रोजिल डीजी जेल होता है। इसका कॉम्पोजिशन मेट्रोनिडाजोल होता है और आप इसका इस्तेमाल लोकली अप्लाई कर सकते हैं। मेट्रोनिडाजोल दोस्तों एक तरह का एंटीबायोटिक है जो स्किन इन्फेक्शन, रेजिस और माउथ इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए इस्तेमाल होता है। दोस्तों ये सब मेडिसिन का यूज होता है stomatitis में और आपके stomatitis का कंडीशन के अनुसार दवाएं चेंज भी हो सकती है, इसलिए कोई भी मेडिसिन डॉक्टर की सलाह से ही यूज करें और ये सब दवाओं के नाम को आप स्क्रीनशॉट ले लें। यही थी stomatitis में यूज होने वाली मेडिसिन। होप आप stomatitis को समझ गए होंगे। ऐसे ही मेडिकल से जुड़ी और भी वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और कहीं भी आपको stomatitis में दिक्कत हो तो कमेंट में आप पूछ सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में।